Hello guys, welcome back to another video. आज का जो वीडियो है ना बहुत ही खास है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि आज हम जानने वाले हैं थ्रेशिंग विधि, यानी कह सकते हैं Threshing method भी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो परिभाषा है कुछ इस प्रकार की है। तो यहाँ पर अगर परिभाषा देखें तो लिखा क्या हुआ है कि the process of separating grain और grain particle by machines is called threshing. कहने का मतलब यह होता है कि मशीनों द्वारा डंडियों से अन्य कणों या अनाज के कणों को अलग करने के प्रक्रम को हम कहते हैं थ्रेशिंग विधि। यह आपको समझ लगता है नहीं आई होगी, क्योंकि सबसे पहले तो आपको यह समझना होगा कि यार हमारा डंडिया आखिर होता क्या है। तो जैसा कि आप सबको पता है कि जब धान होती है तो धान में बहुत सारे डंडियाँ होती हैं, गेहूं में भी बहुत सारे डंडियाँ होती है। क्या बिना वो डंडी के ही वो खड़ा होती है? क्या वह बिना डंडी के ही खड़ा होता है? नहीं ना। तो गाइस वही आपका डंडी होता है, यानी कह सकते हैं एक तरह से वह छड़ी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप अगर डिफिनेशन लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए कि the process of separating grain और grain particle by machines is called threshing. यानी हमारा जो मशीन होते हैं उनमें क्या किया जाता है कि अनाज के कणों के जो डंडियाँ होते हैं उनको डाल दिया जाता है और उसे अलग कर दिया जाता है किसे, तो अनाज को। तो वही अनाज को अलग करने के प्रक्रम को हम कहते हैं थ्रेशिंग विधि, यानी कह सकते हैं Threshing method, ठीक है। तो अब हम क्या-क्या चीज़ों को अलग करते हैं आप यहाँ पर आसानी से देख सकते हैं। तो क्या-क्या चीज़ों को हम अलग करते हैं तो यहाँ पर आप देखिए। तो हम अलग क्या-क्या करते हैं, तो जैसे हम धान को अलग करते हैं, डंडिया से अलग करते हैं ना। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर चावल भी लिख दिया हूँ, और समझे तो अच्छा ही है ताकि मैंने चावल भी लिखवा दिया है, ठीक है। और इसके बाद है यानी वीट, यानी कह सकते हैं गेहूं। और इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है दलिया, यानी अगर इसका अगर इंग्लिश देखें तो Groats. और इसके बाद है Broken Wheat, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं Rice Flakes, तो यहाँ पर जिसको बोलते हैं पोहा या चेवड़ा बोलते हैं, जिसको हम हिंदी में अगर घरेलू भाषा में देखें तो चूड़ा भी बोलते हैं। और इसके बाद है Rice Puffed, यानी जिसको हम कहते हैं मुरमुरा, ठीक है। और इसके बाद आगे जो है कुछ इस प्रकार के नामे हैं जो कि आप यहाँ पर आसानी से देख सकते हैं। तो क्या है, Barley है। और इसके बाद हम देख सकते हैं Millet है। और इसके बाद इसको हिंदी ज्वार भी कहते हैं। और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जवार और चारा है, जिसका इंग्लिश जो होता है Sorghum होता है। तो ये सब क्या है, अनाज है। और इन्हीं अनाजों को मशीनों में डालकर उनकी जो डंडियाँ होती है निकाल देना गाइस कहलाता है आपको Threshing method. तो Threshing method आपको कुछ आइडिया मिला कि नहीं मिला? हम Threshing method किसको बोलेंगे? तो हमारा जो अनाज के जो कण होते हैं, जैसे धान है तो धान में भी डंडिया होता है और गेहूं में भी डंडिया होता है।
आप ऐसे समझिए, हमारी जो माताएं होती है वह क्या करती है कि जब छोटा सा खेत में अगर चना का चना का खेत किए हैं मम्मी, तो फसल उसमें जो चना होता है उसको क्या करते हैं कि अगर ज़्यादा नहीं है तो उसको क्या करते हैं, उसको हाथ से ही मतलब पीट कर और क्या करते हैं कि वो डंडियों को बाहर निकाल देते हैं। तो वो तो आपको हो गया दौनी करना, क्योंकि हाथ से ही पीट कर हटा दिया गया है। और अगर और उससे भी ज़्यादा हो जाता है तो हम उसको क्या करते हैं, बैलों के ज़रिए उसको क्या करते हैं, दौ कर और हटा लेते हैं। लेकिन अगर उससे भी ज़्यादा हो जाता, देखिए ये बैलों से दौने पर तो होता ही है, लेकिन बहुत सारा टाइम टाइम चला जाता है। तो इसलिए क्या किया जाता है कि हमारी जो मशीनें होती हैं, मशीनों में डालकर और अच्छे तरीक़ों से क्या कर दिया जाता है, अनाज के जो कण होते हैं, जैसे डंडिया जो होते हैं, वे सबको क्या कर दिया जाता है, अलग कर दिया जाता है। तो बस आपको इतना बात याद रखनी है कि मशीनों में डालकर अना अनाज के जो कण होते हैं उनको अलग कर देना गाइस कहलाता है आपको थ्रेसिंग विधि, ठीक है। तो मशीनों में डालकर क्या क्या अलग करना है, तो बस आपको डंडिया अलग करना है, ठीक है। तो यही थी आज का जो टॉपिक हमारा है। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना, और ना समझ में आया हो तो आप नीचे कुछ भी लिख देना यार, ठीक है। तो चलिए वीडियो आज का समाप्त होता है। और हाँ, समझना और ना समझना सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है, ठीक है। तो चलिए वीडियो आज का समाप्त होता है, बने रहें, जुड़े रहें।